Hi this is Ashwani and welcome back to another video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम अपनी वेबसाइट को AWS पे होस्ट कैसे करेंगे, क्या-क्या सारे स्टेप्स होते हैं वो सारे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। अब जाके वन बाय वन उनको एग्जीक्यूट करना बहुत ही सिंपल है, कुछ इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। देखो बहुत ही ईजी है। अगर आप देख पा रहे होगे मैंने क्या करा है कि मैंने ये स्टेप्स दिए हैं आपको। सबसे पहले मैं इनको परफॉर्म करूँगा, फिर मैं आपको दे दूंगा। अगर आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में देख लेना। आपको लॉगिन करना है। यहाँ पे मैंने लिखा है कि login to the AWS console. आपको AWS console पे लॉगिन करोगे तो कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है। आपने देख लिया। अब आपको क्या करना है, EC2 पे क्लिक करना है, नहीं तो यहाँ पे आप EC2 search कर लो, EC2, तो आपको ये सर्विस मिल जाएगी और इस पर क्लिक करके आप आ जाओ। जो भी इंस्टेंस रनिंग में होंगे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे मेरा एक भी इंस्टेंस अभी रन नहीं कर रहा है, आपका भी कोई रन नहीं कर रहा होगा। अगर कर रहा होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, उसको स्टॉप कर देना वरना फालतू की बिलिंग बनेगी। अगर नए अकाउंट पे हमारा कुछ फ्री होता है, पर महीने हमारा सेवन फोर्टी आवर्स फ्री होते हैं, उससे ऊपर करोगे तो चार्जेस लगते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हमें एक सर्वर चाहिए, है ना, हमें सर्वर चाहिए तो हम क्या करेंगे, सर्वर हमें क्यों चाहिए, क्योंकि हमें अपनी एप्लीकेशन वहाँ पे डिप्लॉय करनी है। तो मैंने किया लॉन्च इंस्टेंस, ठीक है, लॉन्च इंस्टेंस पे क्लिक करूँगा मैं, तो मैंने यहाँ पे अपने सर्वर को नाम दे दिया कि माई सर्वर। मैंने अपने सर्वर को नाम दे दिया, ये मेरा सर्वर है, ठीक है, माई सर्वर। अब देखो यहाँ से आपकी AMI होती है, अमेजॉन मशीन इमेज। देखो अगर डॉकर का कंसेप्ट पता होगा तो इमेज पता होगा आपको कि इमेज क्या होती है, ठीक है। इमेज कुछ नहीं कि प्री कॉन्फ़िगर्ड कुछ हमारे सर्वर्स होते हैं, या फिर मैं कहूँ प्री कॉन्फ़िगर्ड फाइल होती है जो हेल्प करती है एक सर्वर को बिल्ड करने में। जब डॉकर हम पढ़ेंगे तब मैं बताऊंगा कैसे ये पूरा कंसेप्ट चलता है। तो ऐसे समझ लो हाल फिलहाल के लिए कि किसी ने आपके लिए एक pre configured system, operating system डाल के बना दिया। जब भी आप उस पर क्लिक करोगे आपको लिनक्स मशीन मिल जाएगी, ठीक है, इतना काफ़ी है। अब यहाँ पे बहुत सारे ऐसे सिस्टम हैं, लेकिन मैं चूज़ करता हूँ अमेज़ॉन का लिनक्स, ठीक है, क्योंकि ये इनकी इमेज है, ये फ्री टायर है, ठीक है। अब मैंने यहाँ से ये देखा, अब लेकिन यहाँ पे मैं की पेयर मेरे से पूछेगा, या तो नया जनरेट कर लो या फिर पहले से बना लो। देखो कुछ नहीं होता, की पेयर क्यों चाहिए, क्योंकि लिनक्स मशीन हमेशा आप अगर उस सर्वर से कम्युनिकेट करोगे तो सिक्योर होता है। तो जैसे अब जो हम सिक्योर कैसे होगा, हम एस एस एच फॉलो करते हैं। एस एस एच क्या है, एक प्रोटोकॉल है। अब वो कौन से पोर्ट पे चलती है, टनल कहाँ से बनता है उसका, वो 22 पोर्ट पे बनता है। दैट्स वाई उस टनल को वेरीफाई करने के लिए उसको क्या चाहिए होता है, एक पब्लिक की प्राइवेट की, वो आप इसके थ्रू बना सकते हो, ठीक है। प्राइवेट की आपके पास होती है, पब्लिक की सर्वर के पास होती है। अब मैंने बोला कि चलो ठीक है, मैंने यहाँ पे इस मेरे पास पहले से बनी हुई है तो मैंने टेस्ट की पे क्लिक किया और बन जाएगी। आप चाहो तो बना लेना और उसी को सेव कर लेना, ठीक है। डॉट पैम फाइल बनेगी, कोई बात नहीं है। अब यहाँ से नेटवर्क में मुझे एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे देखो यहाँ पे दिख रहा होगा आपको एस एस एच है और एनीवेयर से जो आई पी बी फोर की जितनी भी है उसका सीडर नोटेशन पड़ा हुआ है। अब मैंने कहा मुझे एक और चाहिए, तो एक और चाहिए तो मुझे एच टी टी पी चाहिए। अब भैया मुझे एच टी टी पी क्यों चाहिए, देखो मैंने बोला कि सिक्योर टनल आपका यूज़ होगा 22 पोर्ट पे, आप उसको दे सकते हो अपने एडमिन को यूज़ करने के लिए, लेकिन मैं चाहता हूँ मेरी वेबसाइट पोर्ट 80 पे लाइव हो जो बाहर के लोग उसको देख पाएँ, मतलब आप देख पाओ, है ना। तो आप क्या करोगे, यहाँ से मैंने 80 पे क्लिक किया और सिडन नोटेशन में आप डाल दो कि जितनी भी I P V four की हैं वो सब अलाउड हो, ठीक है, बढ़िया, फर्स्ट क्लास। अब यहाँ से मैंने security group ऐड कर दिया और मेरे पास मेरे को एट जी बी रैम चाहिए, काफ़ी है, एट जी बी मेमोरी है, लॉन्च इंस्टेंस कर दिया। थोड़ा टाइम लेगा, इंस्टेंस लॉन्च हो जाएगा, ठीक है। अब ये मेरा इंस्टेंस जब लॉन्च हो गया है, इसको I P मिल गई, मैंने बोला माई सर्वर वाली है, ठीक है। अब इसको ये I P मिल गई है, ये इसकी पब्लिक I P है, यहाँ पे दिख पा रहे होगे, इसको कॉपी कर लो। लेकिन अब ये मेरा सर्वर है, लिनक्स सर्वर है, कोई यू आई नहीं है, इससे कनेक्ट करने के लिए मुझे एस एस एच के थ्रू जाना पड़ेगा, ठीक है। अब एस एस एच के थ्रू जाने के लिए मुझे एस एस एच का क्लाइंट चाहिए और एस एस एच का क्लाइंट है, आप दो चीज़ें यूज़ कर सकते हो, या तो पुट्टी या मोबा एक्सट्रीम, या फिर आप जनरली लिनक्स मतलब सी एम डी से भी कर सकते हो। लेकिन ये मुझे अच्छा लगता है तो मैंने यहाँ पे रखा है। तो यहाँ पे मोबा एक्सट्रीम को आप इंस्टॉल करोगे, कुछ नहीं है, नेट पर डालो मोबा एक्सट्रीम, उसको डाउनलोड करो और ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने सेशन पे क्लिक किया, एस एस एच पे क्लिक किया और यहाँ पे जो मैंने I P copy की थी वो कॉपी कर दी। अब यूज़र नेम ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, देखो अब जो भी आप ए एम आई सेलेक्ट करोगे उसके अकॉर्डिंग आपको यूज़र नेम डालना है। जैसे मैंने अमेजोन का सेलेक्ट किया तो मैं यहाँ पे डालूंगा E C two, E C two, not E C three, E C two user, क्योंकि ये अमेजोन ने अपनी ए एम आई के अंदर पहले से प्री कॉन्फ़िगर कर रखा है। अगर यहाँ पे आप लिनक्स का करते, मतलब उबंटू ए एम आई सेलेक्ट करते, तो आपको वहाँ पे उबंटू यूज़र नेम डालना, ठीक है। अब मैंने बोला कि ठीक है एडवांस पे चलते हैं और यहाँ पे यूज़ प्राइवेट की करते हैं और प्राइवेट की में मैंने ये डाउनलोड कर रखी है टेस्ट, और यहाँ से मैं ओके कर दूंगा। ये क्या करेगा कि आप पहली बार करोगे तो आपसे अलाउ के लिए पूछेगा, उसको परमानेंट कर देना, तो ये डायरेक्टली आ जाएगा। अब ये मेरा सर्वर है, मैंने यहाँ पे ये आपको स्टेप दे रखे हैं। मैंने क्या किया कि लॉगिन किया पहले, मशीन बनाई और उसके एस एस एच किया, उसमें एच टी टी पी किया, है ना। अब मैंने बोला connect to E C two machine, इतने हम कर चुके हैं, है ना। अब मुझे क्या करना है कि httpd server चाहिए मुझे। देखो बहुत सारे सर्वर्स होते हैं जो आपकी एप्लीकेशन को लाइव करते हैं, मतलब डिप्लॉय करते हैं, वैसे ही आपको एक सर्वर चाहिए, ठीक है। अब मैंने बोला कि यहाँ पे मैं अभी चेक करता हूँ मैं कहाँ पे हूँ, मैं पी डब्ल्यू डी, मैं होम्स ई सी टू यूज़र के अंदर हूँ। तो मुझे क्या करना है, मैंने करना है कि यम इंस्टॉल, सॉरी पहले अपडेट करेंगे, अपडेट और वाई फ्लैग के साथ, अगर कुछ भी नया आया तो वो अपडेट हो जाएगा। आ, क्यों एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि ये अभी ऐसे कमांड नहीं चलेगी, मुझे सूडो यूज़र पे स्विच करना पड़ेगा। तो मैंने बोला sudo user, okay super user. अब मैं बोलूँगा कि yum update Y flag not U Y. अब देखो कुछ नहीं है तो ये हो गया। अब मैंने वहीं बोला कि यार एक काम करते हैं कि यम पे चलते हैं और मैंने बोला कि इंस्टॉल, इंस्टॉल और इंस्टॉल क्या करना है, S T T P D Y flag के साथ, ठीक है। ये सर्वर इंस्टॉल हो चुका है आपका, जो कि आपकी वेबसाइट को लाइव करेगा या फिर डिप्लॉय करेगा, ठीक है। अब इस ये, ये इंस्टॉल होने के बाद आपको ना ये डायरेक्टरी मिली होगी वेयर के अंदर डब्ल्यू डब्ल्यू और एच टी एम एल।
तो इस पर क्या करेंगे, हम जाएंगे सी डी, सी डी और मैं जाता हूँ रूट से वेर पे, रूट से वेर पे, उसके अंदर मेरी डब्ल्यू डब्ल्यू पड़ी हुई है, उसके अंदर मेरी एच टी एम एल पड़ी हुई है। फर्स्ट क्लास, मैं पहुँच गया वहाँ पे। अब यहाँ पे जाके मुझे क्या करना है, इस डायरेक्टरी में जाके मुझे जो मैंने सर्वर अभी इंस्टॉल किया है उसको मुझे अप कर देना है, ठीक है। तो मैंने बोला कि सर्विस, मैंने बोला service httpd start. तो देखो जैसे ही आप ये स्टार्ट लिखते हो ना, तो एक ना शेल फाइल जो होती है, स्क्रिप्ट फाइल होती है, वो अप होती है और आपकी सर्विस को अप कर देती है। लेकिन उसको अप करने से पहले मुझे एक वेबसाइट बनानी होगी, इसको अप करने से पहले। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं एच टी एम एल में एक वेबसाइट बनाऊँगा। मैंने बोला वी आई और index dot H T M L, index dot H T M L, है ना। तो मैंने बोला कि चलो ठीक है, एक वेबसाइट बनाते हैं। इंसर्ट किया मैंने और यहाँ पे मैंने लिखा कि एच वन, एच वन और मैंने बोला कि हेलो Genie Ashwani, ठीक है। और यहाँ पे हम इसको क्लोज कर देंगे एच वन को। फर्स्ट क्लास हो गया, चल गया। अब मैंने बोला कि मैं इसको सेव करना है, तो W Q colon W Q, और मैंने बोला कि मैंने इसमें क्या लिख रखा है वो देखना है, तो मैंने ये लिख रखा है, ठीक है। लेकिन अभी मैं क्या कमांड लिखने वाला था कि service, service httpd start, ठीक है। ये मैं स्टार्ट लिखने वाला हूँ, हो गया काम। अब जैसे ही मैंने स्टार्ट दबाया तो देखो ये रिडायरेक्टिंग हो जाएगी इसकी, क्योंकि सिस्टम सी टी एल, इसको स्टार्ट कर देगा। अब आपको कैसे पता कि मेरी वेबसाइट स्टार्ट होगी या डिप्लॉय होगी AWS पे, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस आईपी को कॉपी करो और यहाँ डाल दो। तो देखो ये अगर मेरी फाइल सक्सेसफुली डिप्लॉय हो गई तो ये आ जाएगा हेलो Genie Ashwani, बढ़िया। तो ये बहुत ही ईजी स्टेप था एक AWS की फाइल को डिप्लॉय करने के लिए। तो ये आपको दिख रहा होगा कि हाँ भाई कि मैं AWS की फाइल कैसे डिप्लॉय कर सकता हूँ, बहुत ही ईजी स्टेप है। अब ये जो स्टेप्स थे ये बहुत ही ईजी हैं, इनमें कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। बस यहाँ पे ये क्रिएट वेबसाइट जो होगी इस स्टेप को आप यहाँ लिख लेना, ठीक है, ठीक है, और इसको हटा देना यहाँ से, बस इतनी सी बात थी। इसको बेशक यहाँ पे सिक्स लिख लो और इसको सेवन लिख लो, कुछ मत लिखो इसको, ठीक है। Create a website to E C two, create a website, ठीक है, यूजिंग वी आई, ठीक है। इतना यहाँ पे आप कर लेना, इस फोल्डर के अंदर एक वेबसाइट बना लेना, क्रिएट अ वेबसाइट, ठीक है। मैं मिलता हूँ किसी एक नए टॉपिक के साथ किसी दूसरी वीडियो में। Till then take care, bye bye.